दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे Bangladesh women versus India women के बीच खेले जाने वाले टी ट्वेंटी I match के बारे में। दोस्तों ये मैच आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है ना, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। अगर मैं आपको रीसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ ना दोस्तों, तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। दोस्तों अगर बात करें हमारी टीम के बारे में, तो विकेट कीपर में रिचा घोष का सबसे पहले आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि नंबर पाँच पे आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, 24 रन इन्होंने करे, उससे पहले 8 रन इन्होंने करे, फिर दोस्तों 23 रन इन्होंने करे। ठीक है, ये इनका अभी तक इस सीरीज में परफॉर्मेंस रहा है। हालांकि बड़ी पारी चाहे आए या नहीं आए, लेकिन एक प्लस पॉइंट है कि ये विकेट कीपिंग करेगी और ये कैचेस वगैरह आपको पकड़ के दे देगी दोस्तों, क्योंकि बांग्लादेश वुमेन अभी तक जो है काफ़ी विकेट गंवा रही है खेलते हुए, तो उस उसमें अगर 3-4 कैच भी इन्होंने पकड़ लिए और 10-15 रन भी कर दिए तो आपको एक अच्छे खासे पॉइंट दे जाएगी, तो ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। दोस्तों सुल्ताना एक ऐसी प्लेयर है जो काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर होने वाली है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है दोस्तों। वहीं अगर हम बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करते हैं, इनका किस नंबर पे ये आपको खेलते हुए नजर आएगी, तो नंबर 4 पे खेलती है। लास्ट मैच में 1 रन करे, उससे पहले 28 रन इन्होंने करे थे, फिर 6 रन इन्होंने करे, 51 रन इन्होंने करे। अभी तक ये इनका परफॉर्मेंस रहा है इस सीरीज में, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाती है दोस्तों, एक्सपीरियंस है, ये रन करके आपको दे सकती है। वहीं दोस्तों अख्तर के बारे में बात करें, ओपन करेगी, लास्ट रन में 21 रन इन्होंने करे, उससे पहले 39 रन इन्होंने करे, फिर 10 रन करे और 4 रन करे। ये इनका अभी तक इस सीरीज में परफॉर्मेंस रहा है। आप चाहो तो इनको भी रख सकते हो, बट मैं यहाँ से सुल्ताना को ही अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ दोस्तों। वहीं दोस्तों यहाँ पे जिल के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर जो रहने वाला है वो आपको काफ़ी नीचे नज़र आ सकता है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है दोस्तों। अगर आप चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो।
कई बार टॉप ऑर्डर में भी बैटिंग करने आ जाती है दोस्तों, लेकिन वहाँ पे भी अभी तक फॉर्म इनकी इतनी अच्छी नहीं चल रही रिसेंट में। तो दो आपके पास अच्छे ऑप्शन है विकेट कीपर में, ज़्यादा से ज़्यादा आप अख्तर को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। वहीं दोस्तों बैटिंग के बारे में बात करें, मंदाना आपको बोलने की मुझे लगता है इनके बारे में तो ज़रूरत है नहीं, इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाती है, ओपन करेगी। लास्ट में बाईस रन इन्होंने करे, उससे पहले सैंतालीस रन करे, फिर पाँच रन करे, नौ रन करे। अभी तक इस सीरीज में ये इनका परफॉर्मेंस रहा है। हालांकि एक मैच में अच्छी इनिंग्स खेली 47 रन की, उसके बाद इतना कुछ खास रहा नहीं, लेकिन प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इनको अपनी टीम में लेके चल रहे। हरमनप्रीत कौर नंबर चार पे बैटिंग करते हुए नजर आएगी। लास्ट में थर्टी नाइन रन करे, उससे पहले सिक्स रन करे, फिर थर्टी रन करे। देखो अगर यहाँ से इंडिया वुमेन की टीम पहले बैटिंग करती है तो ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर बॉलिंग करती है तो आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि इतना शायद बड़ा स्कोर नहीं हो। अगर बांग्लादेश वुमेन पहले बैटिंग करे तो चेस में शायद इनकी बैटिंग आए या नहीं आए, या फिर आती है तो इतने रन ना बचे दोस्तों, तो आप ट्राई कर सकते हो अगर पहले इनकी टीम बैटिंग करती है इंडिया वुमेन की। शेफाली वर्मा एक हार्ड हिटर ओपनर है जो कि अपने दम पे टीम को विन करवा सकती है। लास्ट में दो रन करे, उससे पहले 51 रन करे, फिर जीरो रन करे, फिर 31 रन करे। आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन है, आप इनको लेके चल सकते हो। ग्रैंड लीग में ड्रॉप करने का रिस्क लेके चल सकते हो, क्योंकि ये हार्ड हिटर बैट्समैन है, ताबड़तोड़ खेलती है तो विकेट भी जल्दी गवा के सकती है दोस्तों। खातून इस मैच में ओपन करते हुए नजर आएगी। लास्ट में एक रन करे, उससे पहले नौ रन करे, फिर फोर्टी सिक्स रन इन्होंने करे, फिर तेरह रन करे। चाहो तो आप इनको ट्राई करके चल सकते हो, लेकिन मुझे लगता नहीं है ज़्यादा अच्छा ये स्कोर आपको करके दे सकती है। मोनिका आपके पास ऑप्शन है, नंबर छः सात पे बैटिंग करती है दोस्तों। अभी तक रिसेंट के अगर मैं पांच मैचेस के बारे में बात करूं, तकरीबन 40 प्लस रन इन्होंने करे हैं। चाहो तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा स्ट्राइक रेट भी इनका नहीं रहता। यहाँ पे हेमलता एक अच्छी ऑप्शन आपके लिए इस मैच में बन सकती है, नंबर तीन पे खेलेगी। लास्ट रन में बाईस रन करे, उससे पहले नौ रन करे, फिर इकतालीस रन इन्होंने करे, फिर चौंतीस रन भी कर कर आ रही थी एक डोमेस्टिक मैच में। परफॉर्मेंस जो है ठीक ठाक रहा है, आप इनको ट्राई कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे तीन हमारे बैट्समैन रहेंगे। ऑलराउंडर के बारे में बात करें, दीप्ति शर्मा आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन होने वाली है, जो कि बैटिंग बॉलिंग आपको करके देती है। पहले इंडिया वुमेन अगर बैटिंग करती है तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी करके चल सकते हो। लास्ट मैच में अगर मैं अभी तक इस सीरीज के चार मैचेस जो इन्होंने खेले उसमें इन्होंने पाँच विकेट निकाले दोस्तों। वहीं अगर पूजा के बारे में बात करें, सेम बैटिंग थोड़ी सी नीचे आती है, लेकिन बॉलिंग से अगर मैं बात करूं अभी तक इस सीरीज में हम बात करते हैं तो इन्होंने भी पाँच विकेट निकाले, जो चार मैचेस अभी तक इस सीरीज के हुए। बाकी एस अख्तर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर रहता है नंबर पाँच के आसपास, बॉलिंग ये करवाती नहीं है और बैटिंग से अभी तक इतना कुछ खास नहीं करा दोस्तों, इसलिए मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ।
सजना के बारे में अगर हम बात करते हैं दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में, अगर आप चाहो तो इनको भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग ऑर्डर रहेगा नंबर छः के आसपास, बॉलिंग ये करवाती है नहीं दोस्तों, कभी करवाती कभी नहीं, इसलिए हम ड्रॉप करेंगे। दीप्ति और पूजा आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होने वाली है। बॉलिंग में आपके पास राधा यादव का एक मस्त ऑप्शन है। अगर पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है या फिर बैटिंग करती है तो आप इनको चाहे दोनों तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टन भी करके चल सकते हो। अभी तक इस सीरीज के चार मैचेस के बारे में बात करें, सात विकेट इन्होंने निकाले हैं। आर खान दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट मैच में इनका सिलेक्शन कम था, हमने इनको रखा था, उस मैच में भी इन्होंने विकेट निकाला था और शुरू से इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है। पहले भी सीरीज खेल कर आ रही थी। अभी तक इस मैच में अगर मैं बात करूँ, तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग करवाई, एक में नहीं करवाई थी, छः विकेट इन्होंने निकाले दोस्तों, आप इनको लेके चल सकते हो। जो एक इंडिया वुमेन के बैट्समैन को परेशान कर सकती है तो यही है दोस्तों, इस चीज़ को ध्यान में रखना। आर सिंह खेल नहीं रही, अगर खेलेगी तो हम ट्राई कर लेंगे, ओपन डेथ में बॉलिंग कराती है। पाटिल भी खेल नहीं रही, अगर खेलेगी तो ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों। यहाँ पे आपके पास राधा और आर खान एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन होने वाली है। वहीं दोस्तों एन अख्तर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं नाइदा के बारे में, अभी तक इस सीरीज़ के चार मैचेस में सिर्फ एक विकेट निकाली है। स्पिन बॉलिंग करवाती है और इंडिया वुमेन स्पिन को अच्छा खेल लेती है तो इतने विकेट नहीं गिरा पाती है। एम अख्तर आपके पास मारूफा अख्तर का ऑप्शन होने वाला है। लास्ट में दो विकेट निकाले, अभी तक चार मैचेस में इस सीरीज में पांच विकेट निकाले, आप इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ओपन डेथ में बॉलिंग करवाती है, शेफाली को आउट करके दे सकती है। बाकी दोस्तों यहाँ पे एस खातून का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। लास्ट में एक विकेट निकाली। बाकी अभी तक इस सीरीज में चार मैचेस के बारे में हम बात करें तो दो विकेट इन्होंने निकाले। बाकी इनके अलावा यहाँ पे अगर हम किसी और के बारे में बात करें, टिटास संधू अगर इंडिया वुमेन पहले बॉलिंग करती है तो एक मस्त ऑप्शन होने वाली है, क्योंकि ये भी ओपन और डेथ में बॉलिंग करवाती है, कई बार ओवर जरूर कर जाते हैं। लास्ट मैच खेली थी, कोई विकेट नहीं निकाल पाई। उससे पहले चार डोमेस्टिक मैचेस जो ये खेल कर आ रही थी वहाँ पे सात विकेट इन्होंने निकाले थे दोस्तों। आशा का भी आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर हम बात करें, आशा लास्ट वन में दो विकेट निकाली दोस्तों। उससे पहले चार मैचेस जो वुमेन आईपीएल की खेल कर आ रही थी उन चार मैचेस में पांच विकेट निकाली थी और कंटिन्यू विकेट निकालते हुए आ रही है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। एच विंकी का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, लास्ट में कोई विकेट नहीं निकाली और लास्ट पाँच मैचेस में कोई सिंगल विकेट अभी तक नहीं निकाल पाई। फिलहाल मैं आशा को रख रहा हूँ। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, देखिए मेरे हिसाब से दीप्ति एक अच्छी ऑप्शन है और राधा यादव के आप साथ जा सकते हैं। अगर यहाँ से पहले वुमेन इंडिया वुमेन बैटिंग करती है तो शेफाली वर्मा को आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों, हिटिंग करके दे सकती है। फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप इस टीम के साथ अभी के लिए कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। बाकी फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। बाकी अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता हो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा।